C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये अध्याय छह है, वर्ग और वर्गमूल। पृष्ठ संख्या 102 प्रश्नावली छह दशमलव एक एक। निम्नलिखित संख्याओं के वर्गों के इकाई के अंक क्या होंगे? एक इक्यासी, दो दो सौ बहत्तर, तीन सात सौ निन्यानवे, चार तीन हज़ार आठ सौ तिरपन, पाँच एक हज़ार दो सौ चौंतीस, छः छब्बीस हज़ार तीन सौ सत्तासी, सात बावन हज़ार छः सौ अट्ठानवे, आठ निन्यानवे हज़ार आठ सौ अस्सी, नौ बारह हज़ार सात सौ छियानवे, दस पचपन हज़ार पाँच सौ पचपन। दो निम्नलिखित संख्याएँ स्पष्ट रूप से पूर्ण वर्ग संख्याएँ नहीं हैं। इसका कारण दीजिए। एक एक हज़ार सत्तावन, दो तेईस हज़ार चार सौ तिरपन, तीन सात हज़ार नौ सौ अट्ठाईस, चार दो लाख बाईस हज़ार दो सौ बाईस, पाँच चौंसठ हज़ार, छः नवासी हज़ार सात सौ बाईस, सात दो लाख बाईस हज़ार, आठ पाँच लाख पाँच हज़ार पचास। तीन निम्नलिखित संख्याओं में से किस संख्या का वर्ग विषम संख्या होगा? एक चार सौ इकतीस, दो दो हज़ार आठ सौ छब्बीस, तीन सात हज़ार सात सौ उनासी, चार बयासी हज़ार चार। चार निम्नलिखित प्रतिरूप का अवलोकन कीजिए और रिक्त स्थान भरिए। ग्यारह वर्ग बराबर है एक सौ इक्कीस, एक सौ एक वर्ग बराबर है दस हज़ार दो सौ एक, एक हज़ार एक वर्ग बराबर है दस लाख दो हज़ार एक, एक लाख एक वर्ग बराबर है एक रिक्त स्थान दो रिक्त स्थान एक।
एक करोड़ एक वर्ग बराबर है रिक्त स्थान। पृष्ठ संख्या 103 पाँच। निम्न प्रतिरूप का अवलोकन कीजिए और रिक्त स्थान भरिए। ग्यारह वर्ग बराबर है 121, 101 वर्ग बराबर है दस हज़ार दो सौ एक, दस हज़ार एक सौ एक वर्ग बराबर है दस करोड़ बीस लाख तीस हज़ार दो सौ एक, दस लाख दस हज़ार एक सौ एक वर्ग बराबर है रिक्त स्थान। रिक्त स्थान वर्ग बराबर है एक संख्या जिसके अंक हैं एक शून्य दो शून्य तीन शून्य चार शून्य पाँच शून्य चार शून्य तीन शून्य दो शून्य एक। छः। दिए गए प्रतिरूप का उपयोग करते हुए लुप्त संख्याओं को प्राप्त कीजिए। एक वर्ग जमा दो वर्ग जमा दो वर्ग बराबर है तीन वर्ग। दो वर्ग जमा तीन वर्ग जमा छह वर्ग बराबर है सात वर्ग। तीन वर्ग जमा चार वर्ग जमा बारह वर्ग बराबर है तेरह वर्ग। चार वर्ग जमा पाँच वर्ग जमा रिक्त स्थान वर्ग बराबर है इक्कीस वर्ग। पाँच वर्ग जमा रिक्त स्थान वर्ग जमा तीस वर्ग बराबर है इकतीस वर्ग। छह वर्ग जमा सात वर्ग जमा रिक्त स्थान वर्ग बराबर है रिक्त स्थान वर्ग। प्रतिरूप प्राप्त कीजिए। तीसरी संख्या पहली और दूसरी से संबंधित है। कैसे? चौथी संख्या तीसरी संख्या से संबंधित है। कैसे? सात। योग संक्रिया किए बिना योगफल ज्ञात कीजिए। एक एक जमा तीन जमा पाँच जमा सात जमा नौ। दो, एक जमा तीन जमा पाँच जमा सात जमा नौ जमा ग्यारह जमा तेरह जमा पंद्रह जमा सत्रह जमा उन्नीस। तीन, एक जमा तीन जमा पाँच जमा सात जमा नौ जमा ग्यारह जमा तेरह जमा पंद्रह जमा सत्रह जमा उन्नीस जमा इक्कीस जमा तेईस।
आठ, एक, उनचास को सात विषम संख्याओं के योग के रूप में लिखिए। दो, एक सौ इक्कीस को ग्यारह विषम संख्याओं के योग के रूप में लिखिए। नौ, निम्नलिखित संख्याओं के वर्ग के बीच में कितनी संख्याएँ हैं? एक, बारह और तेरह, दो, पच्चीस और छब्बीस, तीन, निन्यानवे और सौ। छह दशमलव चार, संख्याओं का वर्ग ज्ञात करना। छोटी संख्याएँ जैसे तीन, चार, पाँच, छः, सात इत्यादि का वर्ग ज्ञात करना सरल है, लेकिन क्या हम तेईस का वर्ग इतनी शीघ्रता से प्राप्त कर सकते हैं? इसका उत्तर इतना आसान नहीं है और हमें तेईस को तेईस से गुणा करने की आवश्यकता है। इसे प्राप्त करने का एक तरीका है जो तेईस गुणा तेईस को बिना गुणा किए प्राप्त होता है। हम जानते हैं कि तेईस बराबर है बीस जमा तीन, इसलिए तेईस वर्ग बराबर है कोष्ठक में बीस जमा तीन का वर्ग बराबर है बीस कोष्ठक में बीस जमा तीन जमा तीन कोष्ठक में बीस जमा तीन बराबर है बीस वर्ग जमा बीस गुणा तीन जमा तीन गुणा बीस जमा तीन वर्ग बराबर है चार सौ जमा साठ जमा साठ जमा नौ जमा पाँच सौ उनतीस। उदाहरण एक, निम्नलिखित संख्याओं का वर्ग गुणा किए बिना ज्ञात कीजिए। एक, उनतालीस, दो, बयालीस। हल एक, उनतालीस वर्ग बराबर है कोष्ठक में तीस जमा नौ का वर्ग बराबर है तीस कोष्ठक में तीस जमा नौ जमा नौ कोष्ठक में तीस जमा नौ बराबर है तीस वर्ग जमा तीस गुणा नौ जमा नौ गुणा तीस जमा नौ वर्ग बराबर है नौ सौ जमा दो सौ सत्तर जमा दो सौ सत्तर जमा इक्यासी जमा पंद्रह सौ इक्कीस। पृष्ठ संख्या एक सौ चार। दो, बयालीस वर्ग बराबर है कोष्ठक में चालीस जमा दो का वर्ग बराबर है चालीस कोष्ठक में चालीस जमा दो जमा दो कोष्ठक में चालीस जमा दो बराबर है चालीस वर्ग जमा चालीस गुणा दो जमा दो गुणा चालीस जमा दो वर्ग बराबर है सोलह सौ जमा अस्सी जमा अस्सी जमा चार बराबर है सत्रह सौ चौंसठ।
एक ऐसी संख्या लीजिए जिसके इकाई स्थान पर अंक पाँच हो, अर्थात ए पाँच। ए पाँच का वर्ग बराबर है कोष्ठक में दस ए जमा पाँच का वर्ग बराबर है दस ए कोष्ठक में दस ए जमा पाँच जमा पाँच कोष्ठक में दस ए जमा पाँच बराबर है सौ ए वर्ग जमा पचास ए जमा पचास ए जमा पच्चीस बराबर है सौ ए कोष्ठक में ए जमा एक जमा पच्चीस बराबर है ए कोष्ठक में ए जमा एक सैकड़ा जमा पच्चीस। छः दशमलव चार दशमलव एक वर्ग के अन्य प्रतिरूप। निम्न प्रतिरूप को समझिए। पच्चीस वर्ग बराबर है छः सौ पच्चीस बराबर है कोष्ठक में दो गुणा तीन सैकड़े जमा पच्चीस। पैंतीस वर्ग बराबर है बारह सौ पच्चीस बराबर है कोष्ठक में तीन गुणा चार सैकड़े जमा पच्चीस। पचहत्तर वर्ग बराबर है पाँच हज़ार छः सौ पच्चीस बराबर है कोष्ठक में सात गुणा आठ सैकड़े जमा पच्चीस। एक सौ पच्चीस वर्ग बराबर है पंद्रह हज़ार छः सौ पच्चीस कोष्ठक में बारह गुणा तेरह सैकड़े जमा पच्चीस। क्या आप पचानवे का वर्ग प्राप्त कर सकते हैं? प्रयास कीजिए। निम्नलिखित संख्याओं के वर्ग ज्ञात कीजिए जिनके इकाई अंक पाँच हैं। एक पंद्रह, दो पचानवे, तीन एक सौ पाँच, चार दो सौ पाँच। छः दशमलव चार दशमलव दो, पाइथागोरस त्रिक। निम्न को लीजिए। तीन वर्ग जमा चार वर्ग बराबर है नौ जमा सोलह बराबर है पच्चीस बराबर है पाँच वर्ग। संख्या तीन, चार, पाँच के समूह को पाइथागोरस त्रिक कहते हैं। छः, आठ, दस भी एक पाइथागोरस त्रिक है। इसी प्रकार छः वर्ग जमा आठ वर्ग बराबर है छत्तीस जमा चौंसठ बराबर है सौ बराबर है दस वर्ग। पुनः अवलोकन करें कि पाँच वर्ग जमा बारह वर्ग बराबर है पच्चीस जमा एक सौ चौवालीस बराबर है एक सौ उनहत्तर बराबर है तेरह वर्ग। इसी प्रकार संख्याएँ पाँच, बारह, तेरह ऐसी ही दूसरी त्रिक है।
क्या आप इस प्रकार के कुछ और त्रिक प्राप्त कर सकते हैं? किसी प्राकृत संख्या जब m एक से बड़ा हो के लिए हम पाते हैं कोष्ठक में दो m का वर्ग जमा कोष्ठक में m वर्ग घटा एक का वर्ग बराबर है कोष्ठक में m वर्ग जमा एक का वर्ग, अतः दो m m वर्ग घटा एक और m वर्ग जमा एक पाइथागोरस त्रिक के रूप में हैं। इस रूप का उपयोग करते हुए कुछ और पाइथागोरस त्रिक ज्ञात कीजिए। उदाहरण दो, एक पाइथागोरस त्रिक लिखिए जिसकी सबसे छोटी संख्या आठ है। हल, साधारण रूप दो m m वर्ग घटा एक, m वर्ग जमा एक से हम पाइथागोरस त्रिक पा सकते हैं। पहले हम लेते हैं m वर्ग घटा एक बराबर है आठ, अतः m वर्ग बराबर है आठ जमा एक बराबर है नौ, m बराबर है तीन। पृष्ठ संख्या 105 इसलिए दो m बराबर है छः और m वर्ग जमा एक बराबर है दस, अतः छः आठ दस एक त्रिक है, लेकिन आठ सबसे छोटी संख्या नहीं है। इसलिए हम लेते हैं दो m बराबर है आठ, तब m बराबर है चार, m वर्ग घटा एक बराबर है सोलह घटा एक बराबर है पंद्रह और m वर्ग जमा एक बराबर है सोलह जमा एक बराबर है सत्रह। अतः आठ पंद्रह सत्रह एक ऐसा त्रिक है जहां आठ सबसे छोटी संख्या है। उदाहरण तीन, एक पाइथागोरस त्रिक ज्ञात कीजिए जिसकी एक संख्या बारह है। हल, यदि हम लेते हैं m वर्ग घटा एक बराबर है बारह, तब m वर्ग बराबर है बारह जमा एक बराबर है तेरह। यहाँ m का मान पूर्णांक नहीं होगा। अतः हम कोशिश करते हैं m वर्ग जमा एक बराबर है बारह, पुनः m वर्ग बराबर है ग्यारह, जो m के लिए पूर्णांक मान नहीं देगा। अतः हमें मान लेना चाहिए दो m बराबर है बारह, तब m बराबर है छः। इस प्रकार m वर्ग घटा एक बराबर है छत्तीस घटा एक बराबर है पैंतीस और m वर्ग जमा एक बराबर है छत्तीस जमा एक बराबर है सैंतीस। अतः आवश्यक त्रिक है बारह, पैंतीस, सैंतीस।
नोट, इस रूप का उपयोग करते हुए सभी पाइथागोरस त्रिक प्राप्त नहीं कर सकते हैं। उदाहरण के लिए दूसरी त्रिक पाँच बारह तेरह में भी बारह एक सदस्य हैं। प्रश्नावली छह दशमलव दो एक। निम्न संख्याओं का वर्ग ज्ञात कीजिए। एक बत्तीस, दो पैंतीस, तीन छियासी, चार तिरानवे, पाँच इकहत्तर, छः छियालीस। दो। पाइथागोरस त्रिक लिखिए जिसका एक सदस्य है एक छः दो चौदह तीन सोलह चार अठारह। छह दशमलव पाँच वर्गमूल। निम्नलिखित स्थितियों का अध्ययन कीजिए। ए। वर्ग का क्षेत्रफल 144 सेंटीमीटर वर्ग है। वर्ग की भुजा क्या होगी? हम जानते हैं कि वर्ग का क्षेत्रफल बराबर है भुजा वर्ग होता है। पृष्ठ संख्या 106। यदि हम भुजा की लंबाई का मान a लेते हैं तब 144 बराबर है a वर्ग। भुजा की लंबाई ज्ञात करने के लिए आवश्यक है कि एक ऐसी संख्या ज्ञात करें जिसका वर्ग 144 है। बी एक वर्ग जिसकी भुजा 8 सेंटीमीटर है, उसके विकर्ण की लंबाई क्या होगी? चित्र 6.1। यहाँ पर एक वर्ग ABCD बना है। इसकी हर भुजा का माप 8 सेंटीमीटर है। हमें विकर्ण AC का माप ढूंढना है। इसको हल करने के लिए क्या हम पाइथागोरस प्रमेय का उपयोग कर सकते हैं? हम जानते हैं AB वर्ग जमा BC वर्ग बराबर है AC वर्ग, अर्थात आठ वर्ग जमा आठ वर्ग बराबर है AC वर्ग, या चौंसठ जमा चौंसठ बराबर है AC वर्ग, या 128 बराबर है AC वर्ग। पुनः AC प्राप्त करने के लिए हमें एक ऐसी संख्या सोचनी है जिसका वर्ग 128 हो। सी एक समकोण त्रिभुज में कर्ण और एक भुजा क्रमशः 5 सेंटीमीटर और 3 सेंटीमीटर हैं। चित्र 6.2। क्या आप तीसरी भुजा प्राप्त कर सकते हैं?
माना कि तीसरी भुजा की लंबाई x सेंटीमीटर है। पाइथागोरस प्रमेय के उपयोग से पाँच वर्ग बराबर है x वर्ग जमा तीन वर्ग 25 घटा नौ बराबर है x वर्ग 16 बराबर है x वर्ग। पुनः x का मान प्राप्त करने के लिए हमें एक संख्या की आवश्यकता है जिसका वर्ग 16 है। उपरोक्त सभी स्थितियों में हमें एक संख्या की आवश्यकता है जिसका वर्ग ज्ञात हो और उस संख्या को वर्गमूल के रूप में जाना जाता हो। आकृति छह दशमलव दो। यहाँ पर एक त्रिभुज बना है जिसकी एक भुजा का माप पाँच सेंटीमीटर है, एक भुजा का माप तीन सेंटीमीटर है और एक भुजा का माप x सेंटीमीटर है। छह दशमलव पाँच दशमलव एक वर्गमूल ज्ञात करना। योग की प्रतिलोम यानी विपरीत संक्रिया घटाना है और गुणा की प्रतिलोम संक्रिया भाग है। इसी तरह वर्गमूल प्राप्त करना भी वर्ग की प्रतिलोम संक्रिया है। हमें ज्ञात है एक वर्ग बराबर है एक, अतः एक का वर्गमूल एक है। दो वर्ग बराबर है चार, अतः चार का वर्गमूल दो है। तीन वर्ग बराबर है नौ, अतः नौ का वर्गमूल तीन है। इसी प्रकार नौ वर्ग बराबर है इक्यासी और घटा नौ का वर्ग बराबर है इक्यासी। हम कह सकते हैं कि इक्यासी के वर्गमूल नौ और घटा नौ। प्रयास कीजिए। एक, ग्यारह वर्ग बराबर है एक सौ इक्कीस। एक सौ इक्कीस का वर्गमूल क्या है? दो, चौदह वर्ग बराबर है एक सौ छियानवे। एक सौ छियानवे का वर्गमूल क्या है? सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। घटा एक का वर्ग बराबर है एक, क्या एक का वर्गमूल है घटा एक? घटा दो का वर्ग बराबर है चार, क्या चार का वर्गमूल है घटा दो? घटा नौ का वर्ग बराबर है इक्यासी, क्या इक्यासी का वर्गमूल है घटा नौ? पृष्ठ संख्या 107 उपरोक्त के अनुसार आप कह सकते हैं कि किसी पूर्ण वर्ग संख्या के दो समाकलित यानी एक साथ वर्गमूल होते हैं। इस अध्याय में हम किसी प्राकृत संख्या के केवल धनात्मक वर्गमूल ही लेंगे। धनात्मक वर्गमूल संख्या को उल्टे z जैसे संकेत से व्यक्त करते हैं। उदाहरणार्थ, चार का वर्गमूल बराबर है दो, घटा दो नहीं।
नौ का वर्गमूल बराबर है तीन, घटा तीन नहीं इत्यादि। यहाँ पर एक सारणी बनी है, इसमें दो स्तंभ हैं, कथन और निष्कर्ष। एक वर्ग बराबर है एक, वर्गमूल एक बराबर है एक, दो वर्ग बराबर है चार, वर्गमूल चार बराबर है दो, तीन वर्ग बराबर है नौ, वर्गमूल नौ बराबर है तीन, चार वर्ग बराबर है सोलह, वर्गमूल सोलह बराबर है चार, पाँच वर्ग बराबर है पच्चीस, वर्गमूल पच्चीस बराबर है पाँच, छह वर्ग बराबर है छत्तीस, वर्गमूल छत्तीस बराबर है छह, सात वर्ग बराबर है उनचास, वर्गमूल उनचास बराबर है सात, आठ वर्ग बराबर है चौंसठ, वर्गमूल चौंसठ बराबर है आठ, नौ वर्ग बराबर है इक्यासी, वर्गमूल इक्यासी बराबर है नौ, दस वर्ग बराबर है सौ, वर्गमूल सौ बराबर है दस। छः दशमलव पाँच दशमलव दो घटाने की संक्रिया के द्वारा वर्गमूल ज्ञात करना। क्या आपको याद है कि प्रथम n विषम प्राकृत संख्याओं का योग n वर्ग है? अतः प्रत्येक वर्ग संख्या को एक से प्रारंभ कर क्रमागत प्राकृत संख्याओं के योग के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। इक्यासी के वर्गमूल को लीजिए। एक, इक्यासी घटा एक बराबर है अस्सी, दो, अस्सी घटा तीन बराबर है सतहत्तर, तीन, सतहत्तर घटा पाँच बराबर है बहत्तर, चार, बहत्तर घटा सात बराबर है पैंसठ, पाँच, पैंसठ घटा नौ बराबर है छप्पन, चार, छप्पन घटा ग्यारह बराबर है पैंतालीस, सात, पैंतालीस घटा तेरह बराबर है बत्तीस, आठ, बत्तीस घटा पंद्रह बराबर है सत्रह, नौ, सत्रह घटा सत्रह बराबर है शून्य। संख्या एक से क्रमागत विषम संख्याओं को इक्यासी में रूप घटाने पर नौवां पद शून्य प्राप्त होता है, अतः इक्यासी का वर्गमूल है नौ। इस नियम का उपयोग करते हुए क्या आप सात सौ उनतीस का वर्गमूल ज्ञात कर सकते हैं? हाँ, लेकिन इसमें समय अधिक लगता है। अब हम एक सरल तरीके से वर्गमूल प्राप्त करने की कोशिश करते हैं।
प्रयास कीजिए। एक से प्रारंभ होने वाली विषम संख्याओं को बार-बार घटाने पर प्राप्त निम्नलिखित संख्याएँ पूर्ण वर्ग हैं या नहीं। यदि यह संख्या पूर्ण वर्ग है तो इसके वर्गमूल ज्ञात कीजिए। एक, एक सौ इक्कीस, दो, पचपन, तीन, छत्तीस, चार, उनचास, पाँच, नब्बे। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.